हेलो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Vivek Singh Classes में। प्यारे बच्चों, आज का वीडियो Electric dipole पर बेस्ड है, वैद्युत द्विध्रुव। वैद्युत द्विध्रुव क्या होता है बच्चों? ये एक ऐसा सिस्टम होता है जो चार कंडीशन पर बेस्ड होता है। अगर कोई सिस्टम इन फोर कंडीशंस को फुलफिल करेगा, चारों कंडीशन को ओबे करेगा, तो उसे हम लोग Electric dipole कहेंगे। पहला कंडीशन क्या है Electric dipole का? कि इसमें दो चार्जेस होने चाहिए। दूसरा कंडीशन है दोनों चार्जेस की वैल्यू सेम होनी चाहिए, इक्वल चार्जेस होने चाहिए। तीसरी कंडीशन क्या है? अपोजिट नेचर के होने चाहिए, एक प्लस हो तो दूसरा माइनस हो। और फोर्थ और लास्ट कंडीशन है कि उन चार्जेस के बीच का सेपरेशन बहुत ही कम होना चाहिए। इन चारों कंडीशंस को जो भी फुलफिल करेंगे उस सिस्टम को कहेंगे Electric dipole. तो डिफिनीशन क्या होगी बच्चों? दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस को पास पास रखने से जो सिस्टम बनता है, इस सिस्टम को कहते हैं Electric dipole. Dipole के जो दोनों चार्जेस होते हैं उन दोनों चार्जेस के सेंटर्स को मिलाने वाली लाइन को कहते हैं dipole का एक्सिस, dipole का अक्ष, वैद्युत द्विध्रुव का अक्ष। बच्चों, ज्यादातर क्वेश्चनों में जहां हमको डिस्टेंस मेजर करना होता है, दूरी मापनी होती है, उसे हम एक्सिस के मिड पॉइंट से मापते हैं, जो दोनों चार्जेस के बीच के सेपरेशन के बीच में होता है। अब दोनों चार्जेस के बीच का जो सेपरेशन है उसे टू एल से रिप्रेजेंट किया जाता है, जिससे हम इजिली हाफ हाफ कर सके। एल पॉजिटिव से सेंटर के बीच का डिस्टेंस, एल निगेटिव चार्ज से सेंटर के बीच का डिस्टेंस, तो इजिली हाफ कर सके इसलिए सेपरेशन टू एल रखते हैं। बच्चों, एक सावधानी रखिएगा न्यूमेरिकल क्वेश्चन को लगाते समय कि अगर दोनों चार्जेस के बीच का डिस्टेंस सेपरेशन मान लो टेन एंगस्ट्रॉम लिखा है, तो इसे आप एल से रिप्रेजेंट मत करना, कैलकुलेशन गड़बड़ हो जाएगा। दोनों चार्जेस के बीच का सेपरेशन जितना भी दिया हुआ है उसे हम लोग टू एल से रिप्रेजेंट करेंगे हमेशा, ठीक। तो ये सावधानी रखिएगा, नहीं तो न्यूमेरिकल गलत हो जाएंगे। तो बच्चों, बात हो रही थी कि चार्जेस के मिड, मिड पॉइंट से ही डिस्टेंस को मेजर करते हैं, चार्जेस के सेंटर्स को मिलाने वाली लाइन को चार्जेस का एक, dipole का एक्सिस कहते हैं, dipole का अक्ष कहते हैं, और इनके सेपरेशन को हमेशा टू एल से रिप्रेजेंट करते हैं। बच्चों, Electric dipole का एग्जाम्पल्स क्या होंगे, इसके लिए थोड़ा सा केमिस्ट्री का नॉलेज आपको रखना होगा समझते, समझने के लिए। मान लो हम लोग एच सी एल मॉलिक्यूल को बनाते हैं, आप जानते होंगे कि हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट सेल में एक ही सेल होता है, एक इलेक्ट्रॉन होता है। क्लोरीन इसके सबसे बाहरी कक्षा में सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऑक्टेट रूल, अष्टक नियम के अनुसार ये अपने आउटर मोस्ट सेल में एट इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन करने के लिए वन इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग कर लेता है, साझा कर लेता है। इस तरह से एच सी एल मॉलिक्यूल बन जाते हैं। बच्चों नॉर्मल सिचुएशन में ये जो शेयरिंग के इलेक्ट्रॉन है, साझे के इलेक्ट्रॉन है, उसे दोनों परमाणुओं के, दोनों एटम्स के बीच में होना चाहिए। लेकिन यहां पर थोड़ी सी चीटिंग हो जाती है क्लोरीन के द्वारा। क्लोरीन के पास 17 एटॉमिक नंबर है, तो इसके जो न्यूक्लियस होगा उसके अंदर 17 प्रोटॉन होंगे। प्रोटॉन पॉजिटिव चार्जेस के होते हैं, तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन का अट्रैक्शन पावर जो होगा वो हाइड्रोजन के कंपैरिजन में, क्योंकि इस बेचारे के पास केवल एक ही प्रोटॉन होता है न्यूक्लियस में, तो इसके पास एक न्यूक्लियस, इसके पास 17 न्यूक्लियस, इसका न्यूक्लियस पावरफुल है, इससे 17 टाइम्स पावरफुल है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं शेयरिंग के इलेक्ट्रॉन, इसको अपनी ओर थोड़ा सा अट्रैक्ट कर लेता है। ये एकदम बीचों बीच में नहीं होते हैं, इसकी तरफ शिफ्ट हो जाते हैं। तो थोड़ा सा जब शिफ्ट हो जाता है तो जो Cl है उसके ऊपर थोड़ा सा निगेटिव चार्ज आ जाता है, स्लाइटली निगेटिव। ये जो जरा सा निगेटिव, थोड़ा सा निगेटिव है, इसको हम लोग माइनस डेल्टा से लिखेंगे। इससे इलेक्ट्रॉन पेयर दूर चला जाता है, इसलिए इसके ऊपर प्लस डेल्टा चार्ज लिखते हैं। तो इस तरह से एक एंड निगेटिव जितना हो जाता है, दूसरा एंड उतना ही पॉजिटिव हो जाता है। तो ये बेस्ट एग्जाम्पल हो जाता है Electric dipole का। यानी कि इसका एग्जाम्पल क्या होगा, HCl, H2O में भी यही सिचुएशन होता है, एल्कोहल्स में भी यही सिचुएशन आते हैं। ऐसे बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे जिसमें Electric dipole बन जाते हैं। तो बच्चों डिफिनीशन क्या थी Electric dipole की, जल्दी से दोहरा लो। दो समान परंतु विपरीत आवेश एक दूसरे के नजदीक रखने से जो सिस्टम बनता है उसे कहते हैं Electric dipole। Electric dipole का एग्जाम्पल होगा HCl, H2O और बहुत सारे मॉलिक्यूल्स। अब चलो बच्चों पढ़ते हैं Electric dipole के बारे में कुछ और चीजें। Electric dipole moment, electric dipole moment, वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण।
ये जो वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण है, Electric dipole मोमेंट है, ये हमको ये बताता है कि कोई dipole कितना स्ट्रेंथ रखता है, कितना उसके पास ताकत है। तो किसी Electric dipole के स्ट्रेंथ को मेजर करने के लिए एक क्वांटिटी इंट्रोड्यूस करी जाती है जिसे कहते हैं Electric dipole मोमेंट। बहुत ही आसानी से इसे आप लोग डिफाइन कर सकते हो। होता क्या है, दोनों चार्जेस में से किसी एक चार्ज की वैल्यू, चूंकि इसके पास दो इक्वल चार्जेस होते हैं तो दोनों में से किसी एक चार्ज की वैल्यू रखो और दोनों चार्जेस के बीच का जो सेपरेशन है उससे मल्टीप्लाई कर दो, तो आपको जो क्वांटिटी मिलेगी इस क्वांटिटी को कहेंगे Electric dipole मोमेंट। क्या डिफिनीशन होगा Electric dipole मोमेंट का? Electric dipole के किसी चार्ज की वैल्यू और उनके बीच के सेपरेशन के मल्टीप्लिकेशन को, सेपरेशन के इनटू को, सेपरेशन के गुणनफल को Electric dipole मोमेंट कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये जो Electric dipole मोमेंट होता है जिसको हम लोग P से रिप्रेजेंट करते हैं, ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। तो जो वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका एक निश्चित डायरेक्शन भी होगा। तो इसका जो डायरेक्शन होता है वो from minus Q charge to plus Q charge के डायरेक्शन में होता है। मतलब अगर ये एक सिस्टम है Electric dipole का, तो इसके लिए जो Electric dipole मोमेंट होगा उसका डायरेक्शन होगा from minus Q to plus Q. ये माइनस क्यू है, ये प्लस क्यू है, तो इसके अंदर जो डायरेक्शन आएगा उस डायरेक्शन को हम माइनस चार्ज से प्लस चार्ज की ओर ही रिप्रेजेंट करेंगे, ये इसका डायरेक्शन हो जाएगा। यूनिट प्यारे बच्चों क्या होगा इसका, बहुत इजीली आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो। कूलाम को मेजर, सॉरी चार्ज को मेजर किया जाता है कूलाम में, डिस्टेंस को मेजर किया जाएगा मीटर में, तो इसका जो यूनिट होगा वो हो जाएगा कूलाम मीटर। जब आप यूनिट निकाल लिए हो तो इसका डायमेंशनल फार्मूला भी देख लो क्या होगा। क्या होगा डायमेंशनल फार्मूला? चार्ज का होता है एटी और डिस्टेंस का फार्मूला जो होता है, डिस्टेंस का जो डायमेंशनल फार्मूला होता है वो होता है लेंथ एल। तो इसका जो डायमेंशनल फार्मूला होगा वो हो जाएगा ए टी एल, एम्पियर है, टाइम है और लेंथ है। तो Electric dipole मोमेंट ये बताता क्या है हमको? ये बताता है कि Electric dipole के पास कितना स्ट्रेंथ है। अगर P की वैल्यू ज्यादा है तो उस Electric dipole का स्ट्रेंथ ज्यादा होगा, अगर P की वैल्यू कम है तो इस Electric dipole उस Electric dipole का स्ट्रेंथ भी कम होगा।
प्यारे बच्चों, ये वेक्टर क्वांटिटी है, ये ध्यान में रखना। तो वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका जो रिजल्टेंट होगा, मान लो दो dipole हैं सिस्टम में, कई dipole हैं, तो कई dipole का सिस्टम अगर हमको कैलकुलेट करना होगा तो फिर वही पुराना कॉन्सेप्ट लेना होगा जहां पर हम दो वेक्टर को ऐड करना जानते हैं। दो वेक्टर अगर एक दूसरे पर थीटा कोण पर बेस्ड हैं, दो वेक्टर हैं ए और बी, इनके बीच का एंगल मान लेते हैं थीटा है, तो इनका जो रिजल्टेंट होता है उसके लिए एक फार्मूला हम आपको बता चुके हैं, under root A square plus B square plus two A B cos theta. इसी कॉन्सेप्ट पर छोटे-छोटे क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं, जरा देख लो जल्दी से। पहला क्वेश्चन है कि एक सिस्टम कुछ इस तरह से है, plus Q minus two Q और प्लस क्यू परपेंडिकुलर है, डिस्टेंस भी सेम है, लेट दोनों सिस्टम के बीच का डिस्टेंस है ए। अच्छा बच्चों, ये पॉजिटिव बनाए हुए हैं, ये निगेटिव हो सकता है, यहां पर प्लस टू क्यू हो सकता है, ये माइनस क्यू हो सकता है। अब कह रहा है कि इस सिस्टम का टोटल Electric dipole मोमेंट क्या होगा। तो बच्चों Electric dipole क्या इसमें है, पहले ये तो देखा जाए, फिर Electric dipole मोमेंट के बारे में सोचा जाएगा। तो Electric dipole बनेगा कैसे? दो इक्वल चार्जेस होने चाहिए, अपोजिट चार्जेस होने चाहिए, पास पास होने चाहिए। तो क्या यहां पर दो अपोजिट और इक्वल चार्जेस हैं? अगर आप ध्यान से देखो तो ये प्लस क्यू है तो ये माइनस टू क्यू है, इक्वल नहीं है, अपोजिट तो है लेकिन इक्वल नहीं है। वही सिचुएशन यहां भी है। तो थोड़ा सा अगर हम ध्यान दें तो इसे dipole में कन्वर्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से, प्लस क्यू जहां है वहीं समझो, जो माइनस टू क्यू है उसे समझो थोड़ी देर के लिए माइनस क्यू, और माइनस क्यू प्लस क्यू, ये दोनों थोड़ा सा अलग करके समझा जाए तो तुरंत ही आपको नजर आ जाएगा कि यहां पर दो dipole बन जाएंगे। माइनस क्यू प्लस क्यू इस सिस्टम से एक Electric dipole बन जाएगा, माइनस क्यू प्लस क्यू से यहां पर एक Electric dipole बन जाएगा, जिसके बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री है, यानी कि दोनों परपेंडिकुलर प्लेस्ड है। अब बच्चों जरा Electric dipole मोमेंट का डायरेक्शन क्या होगा वो देखा जाए। Electric dipole मोमेंट का जो डायरेक्शन होता है फ्रॉम निगेटिव टू पॉजिटिव होता है। तो इस वाले Electric dipole में निगेटिव चार्ज यहां है, पॉजिटिव चार्ज यहां है, तो Electric dipole मोमेंट ये हो जाएगा इस डायरेक्शन में, मान लो हम P1 से रिप्रेजेंट कर दिए, इसका नेगेटिव यहाँ है, पॉजिटिव यहाँ है, तो नेगेटिव टू पॉजिटिव P2, ये दोनों हो गए Electric dipole मोमेंट के डायरेक्शन, दोनों के बीच का एंगल हो गया 90। अब हम रिजल्टेंट भी निकाल सकते हैं, तो इस पूरे सिस्टम का जो रिजल्टेंट होगा वो हो जाएगा R equal to under root P one square plus P two square plus two P one P two cos theta. अब बच्चों जरा P1 और P2 कैलकुलेट कर लिया जाए। P1 क्या है, इस पहले सिस्टम का Electric dipole मोमेंट, और P2 है इस दूसरे सिस्टम का Electric dipole मोमेंट। तो P1 इक्वल टू हो जाएगा चार्ज, दोनों में से कोई एक चार्ज Q और उनके बीच का सेपरेशन A दिया था Q into A P2। अच्छा, कहीं ये तो नहीं समझ में आ रहा कि Q इंटू टू ए होना चाहिए, ये ध्यान में रखना। हमने आपको बताया कि जो भी सेपरेशन होगा उसे आप टू एल से ही रिप्रेजेंट करोगे। सेपरेशन A दिया था तो टू एल की वैल्यू A ही लिखी जाएगी, टू ए मत लिखिएगा। तो Q इंटू ए उसी तरह से दूसरे सिस्टम का हो जाएगा, दोनों में से कोई एक चार्ज Q, दोनों के बीच का सेपरेशन A, यानी कि ये जो Electric dipole है इनका स्ट्रेंथ सिमिलर है, इनकी वैल्यू सेम है, क्योंकि इनका Electric dipole मोमेंट भी सेम है। तो P1 और P2 की वैल्यू इक्वल हो गई, इसलिए टोटल P हो जाएगा इस फार्मूले से net P under root Q into A square plus Q into A square plus two Q into A Q into A cos 90, cos 90 zero होगा तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, तो केवल आपके पास बचेगा Q into A square plus Q into A square, अर्थात Q into A under root two, ये हो गया नेट Electric dipole मोमेंट। अगर यूनिट दिया होता तो कूलाम मीटर लिख लेते, नहीं दिया है तो आप लिख सकते हो यूनिट मात्रक। ऐसे ही सेम कॉन्सेप्ट का एक क्वेश्चन और पूछा गया है, जरा उसे भी देखो। एक इक्विलैटरल ट्रायंगल है जिस पर चार्ज रखे हुए हैं, प्लस क्यू, मान लो इसे माइनस टू क्यू कर लिया जाए, आप इसे प्लस टू क्यू कर सकते हो, साइन चेंज कर सकते हो। अब इस पूरे सिस्टम का नेट Electric dipole मोमेंट कितना होगा?
प्यारे बच्चों, पहले ही क्वेश्चन की तरह सोचना, पहले सोचो कि इस सिस्टम में क्या Electric dipole दिखाई दे रहा है, अगर दिखाई दे रहा है तो कितने Electric dipole दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, साइड मान लो गिवन है ए और इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो आप सब जानते हो कि इनके बीच का एंगल 60 60 डिग्री होता है, ये सब अंडरस्टूड है। तो क्या यहां पर Electric dipole हैं? तो फिर से देखो, इस टू क्यू को हम माइनस क्यू और माइनस क्यू में ब्रेक कर दें तो प्लस क्यू और एक माइनस क्यू यहां पर एक Electric dipole बना देगा, माइनस क्यू और प्लस क्यू एक दूसरा Electric dipole बना देगा। यानी कि इसे अगर हम लोग ब्रेक करें तो दो Electric dipole में ब्रेक कर सकते हैं। टू क्यू में से एक माइनस क्यू ले लिया गया, ये प्लस क्यू जिसके बीच का separation two L equal to A, यहां पर टू माइनस टू क्यू दिया था तो माइनस क्यू, एक माइनस क्यू और सोचो इसी के आसपास, उसका भी माइनस क्यू, और जो एक चार्ज बचा प्लस क्यू, इसका सेपरेशन हो गया, साइड चूंकि इक्वल होती तो ए ही हो जाएगा। तो एक ये Electric dipole बनाएगा माइनस क्यू प्लस क्यू और एक Electric dipole बनाएगा माइनस क्यू प्लस क्यू, यानी कि दो Electric dipole यहां पर हैं। अच्छा, दोनों के बीच का एंगल कितना है? इससे पहले वाले क्वेश्चन में 90 था, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, समबाहु त्रिभुज है, तो इसके बीच का एंगल हो जाएगा 60 डिग्री। बस आप सब लोग निकाल लिए। मान लो ये पहला Electric dipole मोमेंट है, तो इसका Electric dipole मोमेंट का डायरेक्शन क्या होगा? माइनस क्यू से प्लस क्यू के डायरेक्शन में P1। ये दूसरा Electric dipole है, माइनस क्यू से प्लस क्यू के डायरेक्शन में P2। P1 और P2 की जो वैल्यू होगी, आप देख रहे हो चार्जेस भी सेम है, डिस्टेंस भी सेम है, तो वैल्यू भी सेम आएगी, यानी कि P1 equal to P2 equal to Q into distance between charges, distance between charges two L equal to A है, तो Q into A। Resultant electric dipole moment P equal to हो जाएगा under root P one square plus P two square plus two P one P two, लेकिन अब की बार कॉस 90 नहीं होगा, कॉस 60 डिग्री हो जाएगा, और कॉस 60 की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो P इक्वल टू हो जाएगा under root P one square Q into A square, फिर P two square Q into A square plus two Q into A Q into A into cos 60, cos 60 की वैल्यू वन बाई टू, ये कैंसिल हो गया, यहां पर स्क्वायर हो जाएगा, तो Q into A square Q into A square Q into A square यहां भी मिलेगा, यानी कि हो गया three Q A whole square, Q into A के होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो इसका रिजल्टेंट Electric dipole मोमेंट हो जाएगा Q A under root three.
यूनिट। तो एक पर 90 डिग्री पर बेस्ड था पहले क्वेश्चन में, इसमें 60 डिग्री पर बेस्ड है। बच्चों एक क्वेश्चन लगा करके जरा कमेंट बॉक्स में बताना आंसर कितना आएगा। अगर plus two Q minus Q और माइनस क्यू ये एक दूसरे पर 60 डिग्री पर बेस्ड हैं, ऐसे रखे हुए हैं, तो इसका नेट Electric dipole मोमेंट कितना होगा, इसको कैलकुलेट करके कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दे दीजिएगा। ठीक, आंसर क्या आएगा वो आप सब लोग जानते हो, अगर थोड़ा सा भी ध्यान दिए होगे। ये सिमिलर वही क्वेश्चन है जो अभी सॉल्व किया गया है, बस थोड़ा सा चार्जेस इधर उधर कर दिए गए हैं, डिस्टेंस मान लेना ए है। तो जरा इसको सॉल्व करके देखना कि इस सिस्टम का नेट Electric dipole मोमेंट क्या होगा। प्यारे बच्चों, हम लोगों ने इलेक्ट्रिक चार्जेस और Electric field के वीडियो में, कई वीडियो उसके आ चुके हैं, हम लोगों ने ये पढ़ा है कि एक अगर चार्ज है, चाहे वो पॉजिटिव चार्ज हो या निगेटिव चार्ज हो, तो वो अपने चारों ओर Electric field डेवलप करता है। तो यहां तो भाई दो चार्जेस हैं, दो चार्जेस का एक सिस्टम बना दिया गया है, तो ये भी तो Electric field जनरेट करेगा। तो Electric field जनरेट करेगा, किस पॉइंट पर उस Electric field की वैल्यू कितनी होगी, अब हम लोग ये कैलकुलेट करेंगे। तो अब हम लोग कैलकुलेट करने चल रहे हैं electric field due to electric dipole. Electric field due to electric dipole, वैद्युत द्विध्रुव के कारण वैद्युत क्षेत्र। तीन सिचुएशन में हम लोग Electric dipole के कारण Electric field कैलकुलेट करते हैं और तीन सिचुएशन तीनों महत्वपूर्ण हैं। आपको तीनों के तीनों तैयार रखने हैं। ये बोर्ड एग्जाम में एकदम से प्रूफ करने के लिए आते हैं, न्यूमेरिकल बहुत कम आते हैं, लेकिन प्रूफ करने के लिए हर साल आते हैं तीनों सिचुएशन। तो चलो पहला सिचुएशन लेते हैं, इंड ऑन कंडीशन या पोजीशन, अक्षीय स्थिति। इसको एक्सियल पोजीशन भी कहते हैं।
इसकी डिफिनीशन क्या होगी अच्छी स्थिति की? जैसा कि आप अंग्रेजी वाले से देखो, इंड ऑन, ऑन मीन्स पर, एक्सिस पर हो, और एक्सिस क्या है वो हम बता चुके हैं। दोनों चार्जेस के सेंटर्स को मिलाने वाली जो लाइन है उसी लाइन को कहेंगे एक्सिस। तो जो पॉइंट ऑफ कंसिडरेशन है जिस पर हमको कैलकुलेट करना है Electric field, वो यदि इस एक्सिस पर है, मान लो थोड़ी देर के लिए ये electric dipole है मेरे हाथ में, एक तरफ रेड है कैप, एक तरफ व्हाइट कैप लगा हुआ है, ये दोनों चार्जेस को मान लो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इन चार्जेस को मिलाने वाली ये जो लाइन है इसे कहेंगे एक्सिस। अब इस एक्सिस को आप इनफाइनाइट लेंथ इधर कर लो, इमेजिन करो, इनफाइनाइट लेंथ इधर इमेजिन करो, इसी एक्सिस पर अगर कोई पॉइंट है तो इस सिचुएशन को हम लोग कहेंगे end on situation, end on position, अच्छी स्थिति। तो अच्छी स्थिति में Electric field कितना होगा? मान लो मेरे पास electric dipole है, दो इक्वल चार्जेस अपोजिट होने चाहिए, सेपरेशन बहुत कम होना चाहिए, इस सेपरेशन को हम लोग टू एल से रिप्रेजेंट करते हैं। इसी एक्सिस पर कहीं भी पॉइंट हो जिस पर हमको Electric field कैलकुलेट करना है, तो मान लो Electric field इस पॉइंट पर कैलकुलेट करना है जिसे हम लोगों ने नाम दे दिया सी। चार्ज प्लस क्यू जहां है उसे ए, चार्ज माइनस क्यू जहां है उसे बी, और जैसा बताया जा चुका कि सारा डिस्टेंस हम लोग मेजर करेंगे एक्सिस के मिड पॉइंट जिसे हमेशा रिप्रेजेंट करते हैं ओ से। इस पॉइंट ओ से पॉइंट ऑफ कंसिडरेशन यानी कि जहां पर आपको कैलकुलेट करना है उसका डिस्टेंस मान लो आर है। आर डिस्टेंस पर कोई पॉइंट है जिस पर आपको टोटल Electric field कैलकुलेट करना है ड्यू टू electric dipole. ये पॉइंट सी चार्जेस को मिलाने वाले लाइन पर स्थित है, इसलिए इस पोजीशन को कहेंगे इंड ऑन पोजीशन या अच्छी स्थिति या एक्सियल पोजीशन। तो बच्चों अगर आपने पूरे सीरीज को Electric charge और Electric field कॉन्सेप्ट का ये जो वीडियो का सीरीज है आपने देखा होगा, तो ऐसा आपने वीडियो थ्री वीडियो फोर में जहां पर Electric field का न्यूमेरिकल्स आपको समझाए हैं, उसमें किसी पॉइंट पर नेट Electric field कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो हम लोगों ने किया है। कैसे कैलकुलेट करते हैं एक बार फिर से सुनो। कई चार्जेज अगर हों तो हर चार्ज के कारण उस पॉइंट पर Electric field कैलकुलेट करते हैं और फिर उसको वेक्टर सम कर लेते हैं, उसको वेक्टर वाले फार्मूले से ऐड कर लेते हैं, capital R equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta. और थोड़ा सा शॉर्ट करने के लिए अगर दोनों एक ही डायरेक्शन में होते हैं तो ऐड कर लेते हैं, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं तो सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। ये सारे चीज उन वीडियो में डिटेल में समझा दिया गया और बहुत सारे न्यूमेरिकल्स उसमें हैं।
तो चलो इस सी पॉइंट पर पहले प्लस क्यू के कारण हम लोग Electric field कैलकुलेट करेंगे, फिर माइनस क्यू के कारण। अच्छा बच्चों, अगर वो आपको याद आ रहा हो फार्मूला, तो किसी चार्ज के कारण किसी पॉइंट पर जो Electric field होता है उसका फार्मूला था E equal to one upon four pi epsilon naught, जिसे शॉर्ट में के लिख देते हैं, Q by R square, main charge जिसे सोर्स चार्ज कहते हैं उसकी वैल्यू क्यू, आर उस मेन चार्ज से पॉइंट के बीच का सेपरेशन। इस लाइन को फिर से सुनो, मेन चार्ज से जिसके कारण आप लोग Electric field कैलकुलेट कर रहे हो उस चार्ज से पॉइंट के बीच का डिस्टेंस है। यह है चार्ज पॉजिटिव, इसी प्लस क्यू से इस पॉइंट सी के बीच का डिस्टेंस चाहिए। चलो सोचो ये डिस्टेंस क्या होगा, केवल इतना डिस्टेंस। तो आप अगर फिगर को ध्यान से देखो तो सेंटर से सी पॉइंट का डिस्टेंस है आर। अगर ये वाला डिस्टेंस हम माइनस कर देते हैं तो ये डिस्टेंस मिल जाएगा ए से सी का डिस्टेंस। कितना डिस्टेंस माइनस किया जाए, ये डिस्टेंस माइनस कर दें और ये डिस्टेंस कितना है, ये मिड पॉइंट है तो ये डिस्टेंस हो जाएगा एल, यानी कि ए से सी का डिस्टेंस हो जाएगा आर माइनस एल। इसी तरह से नेगेटिव माइनस क्यू चार्ज के कारण सी का डिस्टेंस कितना होगा, तो यहां से डिस्टेंस जब मेजर करेंगे तो मिड पॉइंट से सी का डिस्टेंस आर है, यही डिस्टेंस ऐड कर दो इसमें, तो ये हो जाएगा आर प्लस एल। बच्चों बस डिस्टेंस निकालना आपको आ जाए तो हो गया, आप इजिली कैलकुलेट कर सकते हो कि net electric field C point पर यानी कि इंड ऑन सिचुएशन में कितना होगा। तो जल्दी से चलो कैलकुलेट करते हैं ई ए। ई ए क्या है, यह Electric field है सी पॉइंट पर प्लस क्यू आवेश के कारण। Electric field at point C due to plus Q charge. ठीक, हिंदी में क्या लिखेंगे, प्लस क्यू चार्ज के कारण सी बिंदु पर Electric field कितना होगा, उसका फार्मूला होता है के charge Q by distance. Distance कितना है ए से सी, तो distance A C square. Figure में देखो डिस्टेंस कितना आएगा, A Q by R minus L square. बच्चों Electric field याद करिए वेक्टर क्वांटिटी है, इसका डायरेक्शन कैसे मेजर करते हैं, इसके डायरेक्शन को पता लगाने के लिए जिस पॉइंट पर Electric field कैलकुलेट करना होता है उस पॉइंट पर एक टेस्ट चार्ज रखते हैं, याद आया, क्यू जीरो होता है, छोटा सा होता है, पॉजिटिव होता है। तो यहां पर सोचो कि एक प्यारा सा टेस्ट चार्ज रखा है जो बाय नेचर पॉजिटिव होता है, तो ये प्लस इस प्लस को रिपेल करेगा, धक्का देगा, तो जो ई ए का डायरेक्शन होगा वो डायरेक्शन बाहर की तरफ होगा, ए से सी की तरफ होगा। तो ये डायरेक्शन हो जाएगा फ्रॉम ए टू सी।
ई बी चलो कैलकुलेट किया जाए। ई बी क्या होगा? Electric field at point C due to minus Q charge. यहां लिखेंगे माइनस क्यू चार्ज के कारण सी पॉइंट पर Electric field. ठीक, फार्मूला तो वही रहेगा कि चार्ज की वैल्यू क्यू ही है, याद करना निगेटिव पॉजिटिव नहीं रखना, केवल वैल्यू रखने होते हैं। डिस्टेंस बी से सी का हो जाएगा आर प्लस एल, तो B C square, B C square equal to R plus L का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, इसका डिस्टेंस बच्चों क्या होगा, सॉरी डिस्टेंस बोले, इसका फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा? तो टेस्ट चार्ज पर जिधर फोर्स लगे, माइनस पॉजिटिव को अट्रैक्ट करेगा तो इसको अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, जिस डायरेक्शन में फोर्स लगता है वही डायरेक्शन Electric field का डायरेक्शन होता है। <coughs> तो ये हो जाएगा ई बी, इसका डायरेक्शन हो जाएगा फ्रॉम सी टू ए। फिर से यहां तक दोहरा लो, इंड ऑन पोजीशन का मतलब हो गया एक्सिस को मिलाने वाली या एक्सिस पर कहीं भी कोई पॉइंट हो तो उस पोजीशन को कहते हैं अच्छी स्थिति, axial position, end on position. अब इस पॉइंट सी का सेंटर ओ से डिस्टेंस मान लिया गया आर, तो हम लोग करेंगे क्या, दोनों चार्जेस के कारण सी पॉइंट पर Electric field निकालेंगे, फार्मूला के क्यू अपान आर स्क्वायर से। आर डिस्टेंस कैसे मेजर किया जाता है, ए से सी का डिस्टेंस, ये टोटल डिस्टेंस है आर, उसमें से आप एल माइनस कर दो तो ये डिस्टेंस पा जाओगे आर माइनस एल। सी से इस चार्ज निगेटिव का डिस्टेंस कितना होगा, यहां तक तो आर है सी से ओ का, बस एल ऐड कर दो क्योंकि यहां से पॉजिटिव के डिस्टेंस और निगेटिव का डिस्टेंस दोनों एल होता है, टू एल इसीलिए माना जाता है कि जल्दी से हम लोग हाफ हाफ कर दें, एल एल कर दें। तो बी से डिस्टेंस हो गया आर प्लस एल, ए से डिस्टेंस हो गया R minus L, K Q upon R square में वैल्यू रख लिया गया। बात आई डायरेक्शन की, तो टेस्ट चार्ज रखो जिस पॉइंट पर कैलकुलेट करना होता है, जिस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा वही Electric field का डायरेक्शन होगा। तो ये प्लस क्यू है, प्लस प्लस को रिपेल करेगा, ई ए बाहर की तरफ होगा, माइनस क्यू इस टेस्ट चार्ज को अट्रैक्ट करेगा तो जो Electric field का डायरेक्शन होगा वो अंदर की तरफ होगा। देखने से क्या लग रहा है कि दोनों Electric field एक दूसरे के अपोजिट हैं। तो बच्चों अगर किसी पॉइंट पर Electric field अपोजिट डायरेक्शन में हो या कोई वेक्टर क्वांटिटी अपोजिट डायरेक्शन में हो तो नेट क्या होता है, दोनों के डिफरेंस के इक्वल होता है। यहां पर थोड़ा सा विचार करिएगा, डिफरेंस होगा तो हम ई ए में से ई बी माइनस करें कि ई बी में से ई ए माइनस करें, किसी में से किसी को माइनस कर सकते हैं। तो जब आप माइनस करोगे तो आप बड़े क्वांटिटी में से जिसकी वैल्यू ज्यादा हो उसमें से छोटी क्वांटिटी माइनस कर देना। अब हम कैसे जानें, क्योंकि न्यूमेरिकल तो है नहीं, केवल K Q R plus L R minus L लिखा हुआ है। तो बच्चों Electric field के कॉन्सेप्ट में यह बताया गया कि जो Electric field होता है वो डिस्टेंस के स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। डिस्टेंस अगर ज्यादा होगा तो Electric field कम हो जाएगा। तो ए से सी का डिस्टेंस कम है तो ये जो Electric field होगा ये आपको ज्यादा मिलेगा। बी माइनस क्यू से सी का डिस्टेंस ज्यादा हो जा रहा है तो डिस्टेंस ज्यादा हो जाएगा तो Electric field कम होगा, यानी कि ई बी की वैल्यू कम होगी और ई ए की वैल्यू ज्यादा होगी। तो ई ए माइनस ई बी, अच्छा इन दोनों को माइनस करेंगे तो दो वेक्टर क्वांटिटी को माइनस करते हैं तो जो रिजल्टेंट आता है घटाने के बाद जो आएगा उसका डायरेक्शन क्या होगा, आखिर वो भी तो वेक्टर क्वांटिटी होगा, इस ई का डायरेक्शन क्या होगा। तो आप अलजेब्रा में जानते हो कि दो माइनस दो चीजों को जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो जो बड़ी क्वांटिटी होती है ना उसी का साइन लिखते हैं। मतलब ये कि थ्री माइनस टू आप सब्ट्रैक्ट करते हो तो वन लिखते हो, लेकिन माइनस थ्री प्लस टू अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो माइनस वन आएगा, जो बड़ा क्वांटिटी होगा उसका साइन लिखते हैं। उसी तरह से जो बड़ी क्वांटिटी होती है उसका डायरेक्शन लिखते हैं। तो इसमें बड़ी क्वांटिटी क्या है, ई ए। ई ए बड़ा क्यों है, क्योंकि प्लस क्यू नजदीक था, निकट है। तो अगर डिस्टेंस कम होता है तो Electric field ज्यादा होता है क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्क्वायर के। तो ए के कारण यानी कि प्लस क्यू के कारण Electric field ज्यादा डेवलप होगा सी पर, माइनस क्यू के कारण कम डेवलप होगा। ई ए में से ई बी घटाएंगे, माइनस करेंगे, और जो रिजल्टेंट ई आएगा नेट Electric field उसका डायरेक्शन होगा ई ए के डायरेक्शन में, जो बड़ा होगा उसके डायरेक्शन में। और ई ए बच्चों किधर लग रहा था, ए से सी की तरफ। तो ये याद रखना, ये जो होगा वो ई ए के डायरेक्शन में लगेगा। क्यों लगेगा, क्योंकि ई ए बड़ा है, ठीक, ए से सी की तरफ इस फिगर के में लगेगा डायरेक्शन। तो चलो वैल्यू रखते हैं, K Q R minus L square minus K Q R plus L square. प्यारे बच्चों अब आगे तो आसान है इसका कैलकुलेशन, एक बार डायरेक्शन पर फिर से कंसंट्रेट करते हैं क्योंकि फिगर मिटाएंगे उधर हम लोग कैलकुलेट करेंगे। जो डायरेक्शन है नेट Electric field का वो डायरेक्शन बड़े वाले के डायरेक्शन में ही होगा, क्योंकि दो चीजों को जब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हम उसका साइन लिखते हैं जो बड़ा होता है। उसी तरह से वेक्टर जब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो उस डायरेक्शन में वैल्यू मिलती है जो बड़ी वैल्यू होती है। तो ई ए बड़ी है क्योंकि ये नजदीक है, निकट है, पास है इसकी कंपैरिजन में, तो ई ए का डायरेक्शन जो होगा वो इस नेट का भी डायरेक्शन होगा। अब जरा बच्चों पी के बारे में भी सोच लो, Electric dipole मोमेंट में इस पूरे डिस्टेंस को हटाओ, भीड़ को कम करा जाए। Electric dipole moment capital P किधर लगता है, From negative charge to positive charge, यानी कि ये इस डायरेक्शन में काम करेगा capital P, electric dipole moment. और ये जो नेट Electric field है वो किधर लग रहा है? फ्रॉम ए टू सी, बड़े वाले के डायरेक्शन में, ए टू सी भी तो यही डायरेक्शन है, यानी कि नेट Electric field भी उसी डायरेक्शन में लगेगा जिस डायरेक्शन में electric dipole मोमेंट होगा। इस लाइन को याद रखिएगा, ये बहुत ही पूछा जाता है कि एंड ऑन पोजीशन में नेट Electric field का डायरेक्शन किधर होता है। तो बच्चों नेट Electric field का डायरेक्शन electric dipole के डायरेक्शन में ही होता है, निगेटिव क्यू से प्लस क्यू के डायरेक्शन में होता है। इसे याद रखिएगा, लास्ट में हम लोग नो, इसे नोट करेंगे। P के डायरेक्शन में और E का डायरेक्शन दोनों सेम होता है, माइनस क्यू से प्लस क्यू होता है, हम नोट कर लिए। लास्ट में इस डायरेक्शन को लिखा जाएगा। अब आप बात करते हैं इसके कैलकुलेशन पर। तो अगर आप देख रहे होगे तो इसमें से Q into K कॉमन हो गया, जल्दी से कॉमन करो, Q into K one by R minus L square minus one by R plus L square E, LCM लिया जाए, एलसीएम लेंगे तो R minus L का square R plus L whole square. यहां पर दोनों का इंटू है, दोनों का मल्टीप्लाई है, दोनों पर स्क्वायर है, तो हम क्या कर रहे हैं, होल स्क्वायर कर दे रहे हैं। क्रॉस प्रोडक्ट करो तो R plus L का whole square minus R minus L का होल स्क्वायर। बच्चों यहां पर हम फार्मूला लगाने चल रहे हैं, तीन फार्मूले लगेंगे आपके छोटे क्लासेस का, याद होगा सबको। एक a प्लस बी का whole square, a minus B का होल स्क्वायर और एक a प्लस बी और a माइनस बी अगर ब्रैकेट में हो तो क्या होगा, आपको याद होगा, बस हम रिवाइज करा दे रहे हैं। A square plus B square plus two A B, A square plus B square minus two A B, और ये हो जाता है A square minus B square. ये तीनों इसमें छुपे बैठे हैं। तो चलो सॉल्व करो, के क्यू ए प्लस बी का स्क्वायर तो A square plus B square plus two A B minus A square plus B square minus two A B by A plus B A minus B तो हो जाएगा A square minus B square, लेकिन यहां भी स्क्वायर है तो होल स्क्वायर।
ब्रैकेट को ओपन करो। जब आप ब्रैकेट को ओपन करते हो और किसी ब्रैकेट के आगे माइनस होता है तो अंदर का साइन चेंज हो जाता है, तो हम इसी लाइन में उसे ब्रैकेट को ओपन कर रहे हैं। ये ब्रैकेट को खोला गया, अंदर का साइन चेंज हुआ, यहाँ प्लस आर स्क्वायर था तो माइनस आर स्क्वायर हो गया, प्लस एल स्क्वायर है तो माइनस एल स्क्वायर हो जाएगा, माइनस है तो प्लस होगा। इतना मैथ आप जानते हो छोटा सा। ये दोनों कैंसिल हो गए, इक्वल टू हो गया K Q two R L, two R L, four R L हो जाएगा, जिसको हम लोग लिख दे रहे हैं two into two R L. थोड़ी देर बाद जान जाओगे क्यों ऐसा किए हैं, फोर क्यों नहीं लिख रहे हैं, होल स्क्वायर। प्यारे बच्चों, Electric dipole मोमेंट को फिर से याद करो, Q इंटू टू एल होता है, दोनों चार्जेस में से कोई एक चार्ज और उनके बीच का सेपरेशन। ये चार्ज हो गया, ये टू हो गया, ये एल हो गया, या एक टू इसको भी ले सकते हो, किसी एक टू और एल को ले लो। तो जिसके ऊपर ट्रिक लगाया गया ये मिल करके क्या बना देंगे, Q इंटू टू एल मिल करके बना देंगे Electric dipole मोमेंट P। तो हो जाएगा K P, क्या बचा है यहाँ से Q खत्म हो गया, टू खत्म हो गया, L खत्म हो गया, ये टू और R बचा हुआ है, two R by R square L square का होल स्क्वायर। अब अगर हम लोग ये मान के चलें, एक बार फिर से इसे दोहरा लेते हो कि Q के कॉमन किया गया, एलसीएम लिया गया, cross multiplication, A plus B के होल स्क्वायर से खोला गया, ए माइनस बी के होल स्क्वायर से खोला गया, इस ब्रैकेट के आगे माइनस था तो साइन चेंज हो गया, ये A plus B A minus B का है तो A square minus B square whole square हो गया। P कहां से आ गया, Q into two L, Q into two L, इन तीनों की जगह पर P लिख लिया गया तो टू आर बच गया। अब हम लोग ये मान लें कि ये जो डिस्टेंस स्मॉल आर था सेंटर से उस पॉइंट सी का डिस्टेंस वो बहुत ज्यादा है, यदि R very very greater than L, तो कई बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इस वीडियो के सीरीज में कि जब भी physics में जहां प्लस और माइनस का साइन होता है, एक क्वांटिटी ज्यादा वैल्यू रखती है, दूसरी क्वांटिटी की वैल्यू कम होती है, तो जिसकी वैल्यू ज्यादा होती है उसे हम कंसीडर कर लेते हैं, रख लेते हैं, और जिसकी वैल्यू कम होती है उसे हम इग्नोर कर देते हैं। तो L की वैल्यू बहुत कम है तो इसे हम इग्नोर कर देंगे, आर स्क्वायर को अपने पास रखेंगे, तो Electric field नेट बचेगा K two R P by R square, एक स्क्वायर यहां भी है का स्क्वायर, यानी कि K two R P by R to the power four, एक आर से एक R cancel, net electric field हो गया K two P by R cube.
वेयर के याद रखना ये फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के जगह पर रखा जाता है आसान करने के लिए। क्या क्या रिजल्ट आया बच्चों? ये जो इंड ऑन पोजीशन पर था, एक्सियल पोजीशन पर था, अच्छी स्थिति में नेट Electric field है वो electric dipole मोमेंट के प्रोपोर्शनल आया। ज्यादा electric dipole मोमेंट होगा, Electric field ज्यादा जनरेट होगा। सेकंड, डिस्टेंस जो था उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल नहीं बच्चों, क्यूब के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। यानी कि ये जो सिस्टम है वो इनवर्स स्क्वायर लॉ, व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन नहीं करता है, इनवर्स स्क्वायर लॉ का पालन नहीं करता है। ये क्यूब के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, डिस्टेंस के क्यूब के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। बच्चों वो जो लाइन आपको याद कराए थे पहले, अब उसका नंबर आया। ये जो Electric field आया हुआ है ये तो केवल और केवल मैग्नीट्यूड है, इसका डायरेक्शन क्या होगा? याद करो डायरेक्शन क्या बताए थे। इसका जो डायरेक्शन होगा माइनस क्यू से प्लस क्यू डायरेक्शन में, यानी कि in the direction of P vector या minus Q to plus Q direction. तो इसकी जो दिशा होती है वो माइनस क्यू से प्लस क्यू की दिशा में होती है। ठीक, तो ये लाइन आप अवश्य याद रखना कि इंड ऑन पोजीशन पर नेट जो Electric field होता है वो उसी डायरेक्शन में होता है जिस डायरेक्शन में रिजल्टेंट, जिस डायरेक्शन में electric dipole मोमेंट काम करता है, और electric dipole moment minus Q से प्लस क्यू डायरेक्शन में ही काम करता है। अच्छा बच्चों, Electric field वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसका अगर वेक्टर फॉर्म पूछ लिया जाए तो वेक्टर फॉर्म कैसे लिखोगे? वेक्टर का एरो लगा लिया गया के two P by R cube, जिस डायरेक्शन में होता है उस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर। तो ये किस डायरेक्शन में है? पी वेक्टर के डायरेक्शन में है, और पी जिस डायरेक्शन में है उसका यूनिट वेक्टर यानी कि पी कैप। तो इसको भी याद रखना, किसी वेक्टर को लिखना होता है तो मैग्नीट्यूड और जिस डायरेक्शन में होता है उस डायरेक्शन का एकांक सदिश। तो ये डायरेक्शन किधर लग रहा है? पी वेक्टर के डायरेक्शन में है, इसलिए पी कैप लिख लेंगे। ये हो गया बच्चों इंड ऑन पोजीशन पर नेट Electric field. इसे याद भी रखिएगा, डेरिवेशन भी आया हुआ है।
तो बच्चों सेकंड सिचुएशन जो है वो है end off situation. End off situation का मतलब जो पॉइंट होगा जहां पर हमको नेट Electric field कैलकुलेट करना होगा, वो पॉइंट एक्सिस पर नहीं होगा, एक्सिस से अलग होगा, थोड़ा सा हट करके होगा, लेकिन एक्सिस के परपेंडिकुलर होगा, इधर उधर नहीं समझना है। एक्सिस जो है, मान लो ये प्लस क्यू है, ये माइनस क्यू है, ये हो गया दोनों को मिलाने वाली लाइन एक्सिस। तो जो पॉइंट ऑफ कंसिडरेशन होगा वो इस अक्ष पर कहीं हो, इक्वेटर पर हो, इसलिए इसे आप इक्वेटोरियल सिचुएशन भी कहते हो, अनुप्रस्थ स्थिति भी कहते हो। तो पॉइंट इस एक्सिस पर कहीं होना चाहिए, ठीक। तो फिगर कैसे होगा, मान लो आपके पास एक सिस्टम है electric dipole, equal and opposite charges, दोनों के बीच का डिस्टेंस हो गया टू एल। डिस्टेंस को हम लोग मेजर करते हैं किसी पॉइंट का ओ से, जो मिड पॉइंट होता है इस एक्सिस का। मान लो ये कोई पॉइंट है सी जिसका डिस्टेंस है आर। तो बच्चों सबसे पहले ये जो Electric field का फार्मूला होता है उसका आर का समझो कि ये आर कहां से मेजर करेंगे, चार्ज से पॉइंट के बीच का डिस्टेंस। तो यहां पर चार्ज इस पोजीशन पर है जिसे हम ए नाम दे दे रहे हैं, इसे बी नाम दे दे रहे हैं। तो ए से सी का डिस्टेंस हमको मेजर करना होगा, बी से सी का डिस्टेंस मेजर करना होगा। तो ए से सी का डिस्टेंस और बी से सी का डिस्टेंस क्या होगा, बड़ी आसान से आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो। ये मिड पॉइंट है तो एल होगा, दोनों राइट एंगल समकोण, अ, त्रिभुज है तो राइट एंगल ट्रायंगल है। पाइथागोरस थ्योरम से ये कैलकुलेट आप कर सकते हो, A C square is equal to O A square plus O C square, यानी कि ये हो जाएगा under root R square plus L square. ये भी डिस्टेंस सिमिलर आएगा क्योंकि एल ये भी है, आर ये भी है, तो पाइथागोरस थ्योरम से इसकी भी वैल्यू आ जाएगी L square plus R square under root. तो डिस्टेंस हम लोग कैलकुलेट कर लिए। अब जरा इसका डायरेक्शन भी लगे हाथ कैलकुलेट कर लो। तो डायरेक्शन कैलकुलेट करने के लिए यहां पर एक टेस्ट चार्ज मानो क्यू जीरो, ये निगेटिव जो बी पर पे है, ये निगेटिव इस पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। तो यहां पर जो फोर्स का डायरेक्शन है वो सी से बी की ओर होगा, तो जिस डायरेक्शन में फोर्स होगा यही Electric field का डायरेक्शन होगा, ये हो गया ई बी।
पॉजिटिव क्या करेगा? पॉजिटिव इस टेस्ट चार्ज जो पॉजिटिव है इस पॉजिटिव को रिपेल करेगा, तो दोनों को मिलाने वाले लाइन पर ही फोर्स ऑफ रिपल्सन होगा, ये इस डायरेक्शन में होगा। जिस डायरेक्शन में फोर्स होगा वही Electric field का डायरेक्शन होगा। अब बच्चों ये तो एंगल पर बेस्ड है, इसलिए यहाँ पर हम लोग टोटल निकालने के लिए फार्मूला कैलकुलेट करेंगे, A square B square plus two A B cos theta वाला फार्मूला, जहां पर थीटा दोनों वेक्टर के बीच का एंगल है। चलो डायरेक्शन तक समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं एंगल का। यहां से भीड़ हटाते हैं जिससे आपको दिखाई दे स्पष्टता। मान लो ये एंगल थीटा है, यहां से एक पैरेलल लाइन एक्सिस के पैरेलल लाइन एक ड्रा कर लें, तो ये पैरेलल लाइन हो गया, इसको एक लाइन कट कर रही है, तो अल्टरनेट एंगल ये थीटा हो जाएगा। सिमिलरली अगर ये थीटा हो, चूंकि दोनों ट्रायंगल सिमिलर है इसलिए एंगल सिमिलर आएगा, ये वैल्यू भी थीटा आएगा। अब एंगल जब मेजर कर लिए तो चलो इसी समय नेट Electric field भी कैलकुलेट कर लेते हैं। एक तो नेट Electric field कैलकुलेट करने का फार्मूला हो गया capital R equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta, और दूसरा हम कंपोनेंट ब्रेक करके भी कैलकुलेट करते हैं। तो पहले कंपोनेंट ब्रेक करते हैं, अगर वो नहीं समझ में आएगा तो अंडर रूट वाले फार्मूले को यूज कर लिया जाएगा। तो जिस डायरेक्शन में एंगल गिवन होता है उस डायरेक्शन में कॉस थीटा लिखते हैं, जिधर एंगल नहीं गिवन होता उधर हम लोग साइन थीटा लिखते हैं। तो इस ई ए को ब्रेक किया जाए, इस डायरेक्शन में हो जाएगा ई ए कॉस थीटा, इसके perpendicular E A cos theta के परपेंडिकुलर जो कंपोनेंट हो जाएगा, जिधर एंगल नहीं गिवन है वो उधर हो जाएगा ई ए साइन थीटा। ये ब्रेक हो गया, इसको भी कंपोनेंट में ब्रेक करो तो जिस डायरेक्शन में आपको एंगल गिवन होता उधर कॉस लिखेंगे, तो इधर लिखा जाएगा ई बी कॉस थीटा, यानी कि ई ए कॉस थीटा और ई बी कॉस थीटा दोनों एक ही डायरेक्शन में होंगे। ई बी साइन थीटा, ये जो वेक्टर ई बी है नीचे की तरफ है तो इसका जो साइन थीटा कंपोनेंट होगा वो नीचे की तरफ होगा, ई बी साइन थीटा। अब अगर ई ए की वैल्यू और ई बी की वैल्यू सेम हो जाए तो ई ए साइन थीटा और ई ए साइन थीटा एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे, अपोजिट हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। केवल मेरे पास बचेगा E A cos theta, E B cos theta जो एक ही डायरेक्शन में है, इसलिए नेट Electric field दोनों का सम हो जाएगा। लेकिन ये तब होगा जब ई ए और ई बी इक्वल हो। तो चलो ई ए निकालते हैं। ई ए क्या है, क्या लिखोगे यहां पर?
Electric field at point C due to plus Q charge, plus Q charge के कारण सी बिंदु पर Electric field वैद्युत क्षेत्र, वो यहां लिखोगे, उसकी वैल्यू क्या होगी, K Q by distance A to C square, यानी कि के क्यू बाई ए सी की वैल्यू हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से कैलकुलेट कर चुके हैं। अच्छा, ए सी की value under root R square L square है, तो होल स्क्वायर जब करोगे तो अंडर रूट खत्म हो जाएगा, आएगा L square plus R square. इसका डायरेक्शन क्या होगा ई ए का, from A to C. E B ये होगा electric field at point C due to minus Q, यानी कि माइनस क्यू चार्ज के कारण सी बिंदु पर Electric field, वो लिखेंगे के क्यू बाई बी सी। अच्छा, बी सी का भी वही डिस्टेंस था जो ए सी का था, स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट यहां भी खत्म होगा, यानी कि ई ए की वैल्यू और ई बी की वैल्यू दोनों इक्वल है। अब कहानी थोड़ी सी आगे बढ़े, ये दोनों वैल्यू जब इक्वल है तो E A sine theta component और E B sine theta component की वैल्यू समान आएगी, इक्वल आएगी और अपोजिट होगी, इसलिए ई ए साइन थीटा और ई बी साइन थीटा एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। तो केवल कौन सा कंपोनेंट सी पॉइंट पर बचेगा, ई ए कॉस थीटा और ई बी कॉस थीटा, वो भी एक ही डायरेक्शन में है। तो net electric field at point C हो जाएगा, सी बिंदु पर कुल वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई ए कॉस थीटा और plus E A cos theta, क्योंकि वेक्टर एक ही डायरेक्शन में है तो दोनों को ऐड कर सकते हैं, E A cos theta plus E B cos theta, और ई ए की वैल्यू ई बी के इक्वल है, इसलिए यहां पर हम लोग लिख देंगे ई ए कॉस थीटा। तो E A cos theta E A cos theta add हो जाएगा तो हो जाएगा two E A cos theta. बस बच्चों खत्म हो गया ये भी। ई ए की वैल्यू रख दो K Q by R square plus L square, cos theta की वैल्यू रखो। कॉस थीटा की क्या वैल्यू होगी, कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल ले लो, कॉस थीटा इक्वल टू होता बेस, ये हो जाएगा बेस जो कि एल के इक्वल था, बाय हाइपोटेनस जो कि है under root R square plus L square, मतलब आधार बटे कर्ण। तो यहां पर हो जाएगा एल बेस और हाइपोटेनस हो जाएगा under root L square plus R square. फिर जरा ध्यान से देखो तो आपको नजर आएगा टू क्यू एल, और ये जो टू क्यू एल है वो क्या हो जाएगा, टू इंटू क्यू एल, ये होता है पी के equal. Therefore net electric field E equal to हो जाएगा के, और जिस पर ट्रिक लगाया गया ये तीनों मिल करके बना दिए पी By R square plus L square, R square plus L square under root, तो नेट पावर हो जाएगा इसका होल टू द पावर, पावर है वन, इसका पावर हाफ, अंडर रूट का मतलब power one by two, one plus one by two, multiply करते समय पावर ऐड करते हैं तो इसका होल टू द पावर वन, इसका whole to the power one by two add करेंगे तो हो जाएगा थ्री बाई टू, यानी कि R square plus L square whole to the power three by two. बच्चों फिर से वही फैक्ट को एक बार एज्यूम किया जाए कि अगर distance R very very greater है देन एल तो क्या होगा, तो एल वाले टर्म को हम लोग निग्लेक्ट करें, नेट Electric field हो जाएगा K P R square whole to the power three by two, और जब पावर का पावर होगा तो मल्टीप्लाई करेंगे टू में थ्री बाई टू का मल्टीप्लाई करेंगे, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, आएगा आर क्यूब। ये हो गया नेट Electric field. इस नेट Electric field का डायरेक्शन क्या होगा? इससे पहले वाले सिचुएशन में इन ऑन पोजीशन में तो उसी डायरेक्शन में था जिस डायरेक्शन में Electric dipole मोमेंट था, यानी कि कैपिटल पी था। जरा यहां पर देखो, इसका जो डायरेक्शन होगा वो क्या होगा, ये इस डायरेक्शन में काम कर रहा है। इन्हीं दोनों को तो ऐड किया गया था, ये तो कैंसिल हो गया था E sine theta, E sine, E B cos, sorry sine theta, क्योंकि अपोजिट और इक्वल हो गए। तो जो नेट है वो इस डायरेक्शन के कारण डेवलप हो रहा है। तो Electric field का जो डायरेक्शन होगा नेट Electric field का, वो इस डायरेक्शन में होगा। ये कौन सा डायरेक्शन है? From plus Q to minus Q, इस डायरेक्शन में। अब जरा dipole मोमेंट का डायरेक्शन देखो, Electric dipole moment minus Q से प्लस क्यू के डायरेक्शन में होता है, तो ये हो गया Electric dipole मोमेंट का डायरेक्शन पी, यानी कि आप कह सकते हो कि ये capital P electric dipole moment के डायरेक्शन के अपोजिट काम करता है। इन ऑन पोजीशन में उसी डायरेक्शन में ई था जिस डायरेक्शन में पी था, इन ऑफ पोजीशन में परपेंडिकुलर अगर प्लेस्ड है तो जो नेट Electric field है उसका डायरेक्शन पी के डायरेक्शन के अपोजिट है। इसको भी नोट करेंगे, याद रखेंगे। तो जो नेट Electric field होगा उसका डायरेक्शन हो जाएगा कैपिटल पी के अपोजिट, यानी कि plus Q to minus Q direction में, इन अपोजिट डायरेक्शन टू पी, यानी कि from plus Q to minus Q direction में काम करेगा। प्लस क्यू से माइनस क्यू दिशा में या Electric dipole मोमेंट के विपरीत।
फिर से कैलकुलेशन पर वापस आते हैं और यहाँ से कुछ रिजल्ट निकालते हैं। तो नेट Electric field जो है फिर से, चाहे वो इंड ऑन पोजीशन हो चाहे इंड ऑफ पोजीशन हो, कैपिटल पी के प्रोपोर्शनल आया, Electric dipole मोमेंट के प्रोपोर्शनल, ये इंड ऑन पोजीशन में भी था, सेम रिजल्ट डिस्टेंस के भी साथ है, यानी कि जैसा सिचुएशन इंड ऑन पोजीशन पर था सेम वैसा सिचुएशन इंड ऑफ पोजीशन पर है। बस डिफरेंस क्या है, उसमें जो नेट Electric field था वो net Electric field dipole moment के डायरेक्शन में था, इसमें net Electric field dipole moment के अपोजिट डायरेक्शन में है। ठीक, और अगर थोड़ी सी ध्यान दो फार्मूले पर तो यहाँ टू पी आया हुआ था, यानी कि वैल्यू में भी अंतर आता है। ठीक, वो अंतर क्या आता है वो हम लोग पढ़ेंगे दोनों के रिलेशन में, जब दोनों का रिलेशन निकालेंगे। फिलहाल ये कंप्लीट हो गया इंड ऑफ पोजीशन निरक्षीय स्थिति। तो प्यारे बच्चों, हम लोगों ने ये पढ़ा कि इंड ऑफ पोजीशन पर और इंड ऑन पोजीशन पर Electric field किसी dipole के कारण कितना जनरेट होता है और किस डायरेक्शन में जनरेट होता है। क्या उन Electric field के बीच में कोई रिलेशन भी है? तो आओ रिलेशन फाइंड आउट करते हैं इंड ऑन पोजीशन के Electric field का, मतलब अच्छी स्थिति के Electric field का, और इंड ऑफ पोजीशन के Electric field का, यानी कि निरक्षीय स्थिति का। बहुत ही आसान है, आप फार्मूला अभी पढ़े हो कि इंड ऑन पोजीशन अगर है तो उस सिचुएशन में जो Electric field होता है उसकी वैल्यू होती है K two P by R cube, equation one. End off position में जो Electric field होता है उसकी वैल्यू आती है K P by R cube. Ratio ले लो, इक्वेशन वन में टू से, टू में वन से, किसी का किसी में आप डिवीजन ले लो, रेशियो ले लो। तो end on position divided by end off position, value रखो, कैंसिल करो, सारे लेटर कैंसिल हो जाएँगे, केवल बचेगा टू बाई वन, यानी कि इंड ऑन पोजीशन में जो Electric field है वो इंड ऑफ पोजीशन के Electric field का ट्वाइस होता है। लेकिन ये रिलेशन तभी सही होता है जब डिस्टेंस सेम हो, डिस्टेंस वेरी ना कराओ। मान लो आपसे किसी ने क्वेश्चन बनाकर पूछा कि मेरे पास एक Electric dipole है जिसके इंड ऑन पोजीशन पर सेंटर से 10 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर कोई पॉइंट है, उस पॉइंट पर Electric field की वैल्यू है 10 न्यूटन पर कूलाम, कुछ भी दे दिया जाए। अब इस dipole को, Electric dipole को अपने एक्सिस पर 90 डिग्री रोटेट कर दिया जाए, ध्यान से सुनिएगा क्या पूछना चाह रहा है। अगर इस Electric dipole को 90 डिग्री पर रोटेट कर दिया जाए तो उसी पॉइंट पर, डिस्टेंस नहीं चेंज करना है, उसी पॉइंट पर नया Electric field क्या होगा। तो जरा बच्चों इसको रोटेट करा करके सोचो कि क्या हो सकता है। तो ये Electric field, सॉरी dipole हो गया, इसको 90 डिग्री पर आपने ऐसे रोटेट किया, जैसे ही 90 डिग्री पर रोटेट किया तो इसका नया सिचुएशन ये हो गया, प्लस क्यू और माइनस क्यू, ये नया सिचुएशन की एक्सिस हो गई। ये जो पॉइंट है जिस पर आपको कैलकुलेट करना वो पॉइंट परपेंडिकुलर हो गया। तो इसी सिचुएशन को तो एंड ऑफ पोजीशन कहते हैं, निरक्षीय स्थिति कहते हैं। यानी कि जब हम 90 डिग्री पर रोटेट करेंगे तो वो जो पॉइंट हो जाएगा वो पॉइंट एंड ऑफ पोजीशन में चला जाएगा, और एंड ऑफ पोजीशन में जो Electric field है, 2 को इधर लेते आओ, वो एंड ऑफ पोजीशन का जो Electric field है एंड ऑन पोजीशन के Electric field का हाफ हो जाएगा। एंड ऑन पोजीशन में 10 है, यानी कि न्यू वैल्यू हो जाएगी उसी पॉइंट पर 5 न्यूटन पर कूलम। तो ये हो गया रिलेशन, और इस पर एक क्वेश्चन। इसका रिवर्स भी पूछ सकता है कि एंड ऑफ पोजीशन पर है, 90 डिग्री रोटेट कर दिया जाए तो वो नया सिचुएशन जो बनेगा वो एंड ऑन के सिचुएशन में चला जाएगा। तो बच्चों यहां तक हम लोगों ने केवल दो चीजें स्टडी किए, एंड ऑन पोजीशन पर electric field due to electric dipole, end off position पर electric field due to electric dipole. अब एक तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण जो कंपटीशन में ज्यादा पूछा जाता है, बोर्ड एग्जाम में कम ही पूछा जाता है, वो है एनी पॉइंट, कोई भी पॉइंट ले लो, ये कोई जरूरी नहीं कि अक्ष पर हो या अक्ष पर परपेंडिकुलर हो, यानी कि एंड ऑफ और एंड ऑन को छोड़ करके कोई और सिचुएशन सोचा जाए तो एनी पॉइंट देखा जाए of space, electric field due to electric dipole at any point of space, electric field at any point of space, space के किसी भी पॉइंट पर Electric field कैलकुलेट करें। थोड़ा ध्यान से देखना, मान लो आपके पास एक Electric dipole है, चार्ज सेम होते हैं, अपोजिट होते हैं, डिस्टेंस दोनों के बीच का कम होता है, सारा डिस्टेंस हम लोग मेजर करते हैं एक्सिस के मिड पॉइंट से। मान लो कोई पॉइंट है, कहीं भी हो सकता है, सी हमेशा की तरह ए और बी, इस पॉइंट का डिस्टेंस है आर।
ठीक, अब इस पॉइंट का जो डिस्टेंस आर है वो एक एंगल बना रहा है, उस एंगल की वैल्यू हम लोग मान ले रहे हैं थीटा। अब बच्चों यहां पर एक छोटा सा पॉइंट है जिसे आप ध्यान रखना कि ये जो थीटा मेजर किया जा रहा है वो किधर से मेजर कर रहे हैं। ये बहुत जरूरी है क्लियर करना कि थीटा का मेजरमेंट हम लोग किधर से कर रहे हैं। तो चलो सबसे पहले देखो P यानी कि Electric dipole मोमेंट किधर काम करता है, नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ। तो ये डायरेक्शन हो गया Electric dipole मोमेंट का, यानी कि जो थीटा मेजर किया गया है वो Electric dipole मोमेंट से मेजर किया गया है। बस इसी पॉइंट को ध्यान में रखना, क्योंकि ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है इसी फिगर से। मान लो फिगर बना दिया, सेम वैसा ही पॉइंट P भी दिखा दिया, R भी दे दिया, लेकिन थीटा इधर से नाप करके दे दिया, तो क्या जो फार्मूला आएगा वो इसके लिए भी वैलिड होगा? नहीं, क्योंकि यहां पर जो Electric dipole का एक्सिस है वो इस डायरेक्शन में होगा Electric dipole मोमेंट का। हमको जो एंगल लेना है वो Electric dipole मोमेंट से लेना है, ये इस एंगल को लेना है, तो इस एंगल के लिए हमारा फार्मूला सही नहीं होगा। तब हम क्या करेंगे, तब थीटा के जगह पर हम लोग रखेंगे 180 माइनस थीटा। लेकिन मान लो सेम फिगर रहे और P पॉइंट का एंगल गिवन हो, तो फिर से जल्दीबाजी में देखोगे तो आपको लगेगा अरे ये तो सेम है, फार्मूला लगा दोगे डायरेक्ट, गलत हो जाएगा। क्योंकि यहां पर भी देखो निगेटिव से पॉजिटिव की ओर Electric dipole मोमेंट का डायरेक्शन होता है, इसी डायरेक्शन की तरफ से आपको एंगल लेना है, तो ये एंगल इस सिचुएशन में काम करेगा। तो जरा ध्यान से देख लेना कि जिस डायरेक्शन में Electric dipole मोमेंट काम करेगा, एक्सिस से Electric dipole मोमेंट काम करेगा, उधर से ही आपको एंगल मेजर करना है, नापना है। ठीक, तो इस बात को अगर ध्यान में रखें तो आपसे गलतियां नहीं होगी। अब आते हैं कैलकुलेट करते हैं। Dipole मोमेंट का डायरेक्शन तो पता चल गया, फ्रॉम निगेटिव टू पॉजिटिव। इस पूरे फिगर को हम दो सिचुएशन में ब्रेक करेंगे, एक एंड ऑन पोजीशन में और एक एंड ऑफ पोजीशन में। कैसे ब्रेक करेंगे जरा देखना। इस P का हम कंपोनेंट लेंगे, तो जिस डायरेक्शन में थीटा गिवन होता है उस डायरेक्शन का कंपोनेंट होता है कॉस थीटा, तो इधर हो जाएगा P कॉस थीटा, और इस एक्सिस के परपेंडिकुलर इधर कंपोनेंट हो जाएगा P साइन थीटा। तो P को हम लोगों ने दो भाग में ब्रेक कर लिया, एक P cos theta और एक P sin theta. जरा P cos theta के एरो को देखो, एरो इस डायरेक्शन में है, इट मींस पॉजिटिव चार्ज इधर होना चाहिए, क्योंकि जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज होता है उसी डायरेक्शन में P काम करेगा, तो इसका कंपोनेंट भी जिधर होगा उस डायरेक्शन में पॉजिटिव इधर होगा और निगेटिव यहां कहीं होगा। तो P cos theta, अगर हम आपको समझाने के लिए अलग फिगर बनाएं तो P cos theta का पॉजिटिव ये हो गया, निगेटिव ये हो गया, इस डायरेक्शन में electric dipole moment P cos theta है, और पॉइंट C जो है वो इसी लाइन पर कहीं है। कितने डिस्टेंस पर है? आर ही डिस्टेंस पर है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो सिचुएशन है आर पी कॉस थीटा वाला, ये इंड ऑन पोजीशन पर हो गया। पी साइन थीटा को देखो, पी साइन थीटा इसके परपेंडिकुलर है, ये कंपोनेंट ये पॉजिटिव वाला हो जाएगा क्योंकि इसी डायरेक्शन में ही P का कंपोनेंट काम कर रहा है, तो ये पॉजिटिव सिरा हो जाएगा और ये निगेटिव वाला चार्ज का सिरा हो जाएगा। पॉइंट ये हो गया C, यानी कि ये जो सिचुएशन बन जाएगा साइन थीटा के लिए वो इंड ऑफ सिचुएशन होगा और कॉस थीटा के लिए इंड ऑन सिचुएशन होगा। फिगर को जरा देख लेना, क्योंकि अगर आपने इसे समझ लिया तो एकदम चुटकी बजाते ही क्वेश्चन को कर ले जाओगे। कैसे कंपोनेंट टूटा है, P जिस डायरेक्शन में थीटा गिवन होगा उधर कॉस, इसके परपेंडिकुलर हो जाएगा साइन। P cos theta को देखोगे तो जो पॉइंट ऑफ कंसिडरेशन है C, वो उसी एक्सिस पर है, तो इंड ऑन पोजीशन कॉस के लिए हो जाएगा। इस P साइन थीटा के ये परपेंडिकुलर हो जाता है, इसलिए इंड ऑफ पोजीशन हो जाएगा। तो चलो एक एक पोजीशन को सॉल्व करते हैं। चलिए, अगर P cos theta कंपोनेंट है तो उसके कारण C पॉइंट पर Electric field क्या होगा? मान लो हम लोगों ने लिख लिया E one, electric field due to P cos theta component at point C, electric field due to P cos theta component at point C, मतलब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता सी बिंदु पर किसके द्वारा? पी कॉस थीटा घटक के द्वारा, कंपोनेंट का मतलब घटक, घटक के द्वारा कितना होगा? ये कौन सा सिचुएशन है? पी कॉस थीटा वाले कंपोनेंट के एक्सिस पर ही है, तो ये सिचुएशन हो जाएगा इंड ऑन सिचुएशन। तो बस इंड ऑन सिचुएशन अगर जान गए तो उसका फार्मूला लगा दो। फार्मूला होता है के टू पी, पी की जगह पर लिखेंगे पी कॉस थीटा, तो two P cos theta by R cube, ये हो गया ई वन। इसी तरह से E two P sine theta component के द्वारा सी पर कितना Electric field होगा, तो लिखेंगे electric field intensity due to P sine theta component at point C. ये कौन सा सिचुएशन होगा? इसके ये परपेंडिकुलर है तो ये बन गया इंड ऑफ वाला सिचुएशन, निरक्षीय स्थिति वाला सिचुएशन। और हिंदी में क्या लिखोगे? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता सी बिंदु पर पी साइन थीटा घटक के द्वारा। तो ई टू हो गया के पी, पी की जगह हो जाएगा P sine theta by R cube. तो अगर ये दोनों चीजें आपने समझ लिया तो फिर आगे बहुत ही आसान। ये ई वन का डायरेक्शन क्या होगा ये भी देखो। तो ई वन जो इंड ऑन पोजीशन है, अगर आपको याद आ रहा हो तो इंड ऑन पोजीशन पर उसी डायरेक्शन में ही Electric field काम करता है जिस डायरेक्शन में Electric dipole मोमेंट होता है, और इंड ऑफ पोजीशन में उस डायरेक्शन में काम करता है जो Electric dipole मोमेंट के अपोजिट होता है। तो E one end on position था, तो ये जो ई वन का डायरेक्शन होगा वो ई वन का डायरेक्शन dipole मोमेंट के ही डायरेक्शन में होगा, यानी कि इसी डायरेक्शन में हो जाएगा ई वन। फिर E two, E two dipole moment के डायरेक्शन के अपोजिट होता है, तो dipole मोमेंट इस डायरेक्शन में है, तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में और परपेंडिकुलर ही ई टू हो जाएगा। इंड ऑफ पोजीशन में अपोजिट डायरेक्शन में dipole मोमेंट के और इंड ऑन पोजीशन में उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में dipole मोमेंट होता है उसी डायरेक्शन में काम करता है Electric field, तो इसी डायरेक्शन में ई वन हो जाएगा और ई टू जो होगा वो पी साइन थीटा के डायरेक्शन के अपोजिट हो जाएगा। दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री होगा। तो नेट Electric field क्या हो जाएगा? टोटल Electric field, दोनों को ऐड कर लिया जाए, वेक्टर वाले फार्मूले से E one square plus E two square plus two E one E two cos ninety, cos ninety zero हो गया तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, तो बचेगा केवल E one square plus E two square. इसका मतलब E one K two K P cos theta by R cube square plus E two K P sine theta by R cube square. तो यहां तक नोट कर लीजिए, बस स्क्वायर को चलिए सॉल्व किया जाए। डायरेक्शन कंपोनेंट दोनों को ध्यान से अगर समझे होंगे तो ये आसानी से समझ में आ जाएगा। ये आपका एंड ऑन सिचुएशन का हो जाएगा कॉस, ये हो जाएगा एंड ऑफ सिचुएशन का। दोनों की वैल्यू रखे, दोनों का डायरेक्शन बनाया गया, परपेंडिकुलर होता है। कॉस 90 रखे, कॉस 90 जीरो, तो ये पूरा टर्म जीरो हो गया। अब इसको चलो सॉल्व करते हैं, net electric field at point C. तो ई हो गया टू के पी के पी आर क्यूब, तो कॉमन क्या क्या है, के पी के पी आर क्यूब कॉमन है और इन तीनों टर्म का स्क्वायर है, तो स्क्वायर को कॉमन करेंगे तो उसका स्क्वायर रूट निकल जाएगा, के पी बाई आर क्यूब मिलेगा। अंडर रूट के अंदर टू का स्क्वायर फोर, कॉस का square cos square theta plus sine का स्क्वायर हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। एक फेमस फार्मूला आने वाला है, sine square theta plus cos square theta equal to one. तो इसको हम लोग लिख सकते हैं three cos square theta plus cos square theta plus sine square theta, sine square theta plus cos square theta equal to one. तो हो जाएगा net electric field at any point of space three cos square theta और प्लस वन। इसे याद रखेंगे क्योंकि इसी से अभी हम लोग दोनों सिचुएशन को पुनः दोहराएंगे कि क्या एंड ऑन पोजीशन का फार्मूला और एंड ऑफ पोजीशन का फार्मूला इससे निकलता है या नहीं निकलता है। बच्चों एंगल देखा जाए कि रिजल्टेंट ये जो ई है वो किस डायरेक्शन में काम करेगा, तो मान लेते हैं ये ई वन से अगर E one E two equal होता तो बाइसेक्ट करता, बीचों बीच से होकर के जाता। ई वन से अल्फा एंगल पर है, ठीक, तो टेन अल्फा जो निकालेंगे उसकी वैल्यू हो जाएगी tan alpha equal to Y component means ये E two by E one. तो E two by E one, E two की वैल्यू आपके पास थी इसमें ई टू इंड ऑन वाला पोजीशन, सॉरी इंड ऑफ वाला पोजीशन था, तो उसका वैल्यू आया होगा K P sine theta by R cube, और ई टू की वैल्यू, ई वन की वैल्यू आई थी K two P cos theta by R cube. ये सभी कैंसिल हो गए। Sine theta by cos theta equal to tan theta, यानी कि one by two tan theta, ये हो गया टेन अल्फा। इससे हम लोग अल्फा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन ये जो अल्फा की वैल्यू है वो ई वन से है, जबकि आपको एंगल मेजर करना होता है पी वेक्टर से, ठीक। तो इस पी वेक्टर को हम यहां पर जहां पर ई वन, ई टू और रिजल्टेंट ई मिल रहे हैं वहां पर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसी के पैरेलल लाइन ड्रा कर रहे हैं। ये हो गया पी वेक्टर। तो जरा पी वेक्टर से ई का एंगल पता लगाओ कितना होगा। ये पैरेलल है तो एंगल ये थीटा ही होगा। तो पी वेक्टर से यानी कि dipole के एक्सिस से रिजल्टेंट का जो एंगल होगा वो होगा थीटा प्लस अल्फा। एक्सिस से angle from axis of electric dipole is equal to हो जाएगा थीटा प्लस अल्फा, ठीक। एक्सिस से कैपिटल ई यानी कि टोटल वैल्यू का जो रिजल्टेंट का डायरेक्शन आएगा वो होगा थीटा प्लस अल्फा, और केवल ई वन से आएगा अल्फा। प्यारे बच्चों, अब ये जो सिचुएशन मिली है, क्या दोनों पहले पढ़े गए सिचुएशन के लिए सही है? चलो चेक करते हैं इसको और इसको याद रखिएगा। मान लो इंड ऑन सिचुएशन हमको पढ़ना है, ये जो पॉइंट सी है वो इंड ऑन सिचुएशन में, तो इंड ऑन सिचुएशन में ये पॉइंट सी एक्सिस पर हो जाएगा। ध्यान से देखना, ये ऐसे था, एक्सिस पर आ गया पॉइंट सी। अच्छा, एक्सिस पर आ गया तो थीटा कितना होगा, ये भी ध्यान से देखो। ये पहले सिचुएशन में ऐसे था, एक्सिस पर आने के लिए ऐसे घटता गया, घटता गया, घटता गया, एक्सिस पर आ गया, तो थीटा की वैल्यू एक्सिस के लिए इंड ऑन पोजीशन के लिए कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इंड ऑन पोजीशन के लिए थीटा इक्वल टू जीरो। चलो थीटा इक्वल टू जीरो रखते हैं, कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन, तो ई की वैल्यू हो जाएगी इस सिचुएशन में एंड ऑन सिचुएशन के लिए थीटा इक्वल टू जीरो, तो ई हो जाएगा K P by R cube, cos zero की वैल्यू वन, वन का square one, three plus one four, four का square root two, K two P by R cube. यही फार्मूला मिला था। एंगल क्या आएगा रिजल्टेंट का, तो एंगल हम लोगों ने पढ़ा था एंड ऑन पोजीशन में कि जिस डायरेक्शन में पी होता है उसी डायरेक्शन में आता है। चलो देखते हैं, तो टेन अल्फा इक्वल टू हो जाएगा हाफ टेन जीरो, टेन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, जीरो का हाफ में मल्टीप्लाई करेंगे जीरो हो जाएगा। जीरो किस एंगल के लिए होता है, टेन जीरो के लिए, therefore alpha equal to zero degree, यानी कि जो रिजल्टेंट होगा कैपिटल ई उसका भी डायरेक्शन जीरो हो जाएगा, अर्थात इसी डायरेक्शन में वो काम करेगा। तो ये दोनों सिचुएशन हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। जरा एंड ऑफ पोजीशन पर देखा जाए, एंड ऑफ पोजीशन में क्या होगा, एंड ऑफ पोजीशन में ये जो सी पॉइंट होता है वो एक्सिस के परपेंडिकुलर होता है, लंबवत होता है, तो सी पॉइंट यहां कहीं होगा, तो थीटा की वैल्यू जो हो जाएगी वो 90 डिग्री हो जाएगी। तो सेकेंड सिचुएशन एंड ऑफ वाले में थीटा इक्वल टू 90 डिग्री, कॉस 90 की वैल्यू होती है जीरो, जीरो का स्क्वायर करेंगे जीरो, यानी कि केवल बचेगा वन, वन का square root one, therefore K P by R cube आएगा। सेम यही चीज मिला हुआ था। टेन अल्फा की वैल्यू आप कैलकुलेट करना चाहो तो टेन नाइन्टी होता है इनफाइनाइट, इनफाइनाइट का वन बाई टू में मल्टीप्लाई करेंगे इनफाइनाइट आएगा, इनफाइनाइट टेन नाइन्टी की वैल्यू होती है, देयरफॉर अल्फा इक्वल टू 90, यानी कि वो इससे 90 डिग्री पर होगा, जो कि हम लोग पढ़ चुके हैं। तो अगर आपको ये याद है तो एंड ऑफ और एंड ऑन दोनों सिचुएशन का आप रिजल्टेंट कैलकुलेट कर सकते हो, और इसका डेरिवेशन मस्ट है, इसको तैयार रखिएगा। ठीक बच्चों, एक चीज छूट रहा है इस दौरान, हम शायद आपको यह पढ़ा चुके हैं कि एंड ऑन पोजीशन का वेक्टर फॉर्म क्या होता है, तो एंड ऑफ का शायद नहीं बताएं, तो एंड ऑफ पोजीशन का चलो वेक्टर फॉर्म लिखते हैं कि क्या होगा, उसके बाद ये टॉपिक खत्म हो जाएगा। एंड ऑन पोजीशन, यहां पर जो Electric field था वो उसी डायरेक्शन में काम कर रहा था जिस डायरेक्शन में पी था, Electric dipole मोमेंट, तो इसका जो वेक्टर फॉर्म आया था K two P by R cube, और जिस डायरेक्शन में होता है उसका यूनिट वेक्टर तो पी के डायरेक्शन में है। ये हो गया एंड ऑन पोजीशन का vector form. End off position का वेक्टर फॉर्म क्या होगा, ये हो गया एक्सिस, एंड ऑफ पोजीशन पर कोई पॉइंट है, ये Electric dipole मोमेंट का डायरेक्शन हो गया। इसमें जो नेट Electric field होता है वो इस डायरेक्शन में अपोजिट डायरेक्शन में काम करता है, जिसकी वैल्यू होती है के पी बाई आर क्यूब। तो वेक्टर फॉर्म क्या होगा, जिस डायरेक्शन में है उस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर, तो P के डायरेक्शन में है लेकिन अपोजिट है, तो लिखेंगे माइनस अपोजिट होने के कारण, और जिस डायरेक्शन में उसका यूनिट वेक्टर यानी कि हो जाएगा E vector equal to minus K P by R cube P cap. तो प्यारे बच्चों, पूरा Electric dipole मोमेंट तो अभी नहीं खत्म हुआ है, Electric dipole का पूरा टॉपिक अभी नहीं खत्म हुआ है, लेकिन क्या-क्या हम लोग पढ़े, Electric dipole किसे कहते हैं, Electric dipole मोमेंट क्या होता है, उस Electric dipole के कारण अलग-अलग सिचुएशन में Electric field क्या होती है, और सबसे कॉमन सिचुएशन जिससे आप सारे न्यूमेरिकल्स लगा सकते हो कि वो अगर किसी भी पॉइंट पर है तो वहां Electric field क्या होगा at any point of space. तो प्यारे बच्चों, फिर से वही अपील करेंगे कि इसको बहुत ही आराम से दोहरा लीजिएगा, टॉपिक कठिन नहीं है, इसमें न्यूमेरिकल बहुत ही ईजी आता है, ठीक। और दूसरा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये कहीं-कहीं हम लोग फार्मूला यूज किए हैं R equal to A square plus B square plus two A B cos theta, इसके द्वारा टोटल Electric field कैसे कैलकुलेट किया जाता है, तो यहां बगल में आइकन दिखाई देगा, उस पर आप क्लिक करना तो पूरा Electric field का सिचुएशन का जो भी सवाल बनता है वो सारा सवाल इसमें है, आप देख सकते हो उसे। प्यारे बच्चों, लाइक शेयर करिएगा, सब्सक्राइब चैनल को कर लीजिएगा, जिससे जो वीडियो हम अपलोड करें वो वीडियो आप तक पहुंच जाए। प्यारे बच्चों, thank you for watching, bye bye.